GMAT Foundation भारत जोडो यात्रा के मिशन का समर्थन करता है और रोजगार की तलाश कर रहे सनाथों को जोडने के लिए देश भर में रोजगार मेले का आयोजन करता है। हम नई नौकरियों के द्वार खोलते हैं और लोगों को मात्र पाँच दिनों के प्रशिक्षन के बाद GMAT Foundation में व्यावसाय गतिविधियों में काम के लिए उनकी भरती की जाती है अन्यथा वे अपनी नई एंटर्प्राइस खोलने के लिए स्वतन्त रहें। विडियो में आगे की स्लाइड्स में बिजनेस विस्तार गतिविधियों पर चर्चा करेंगे। क्रिप्या चैनल की सदस्य तालें विडियो को पसंद करें और मित्रों को फारवर्ड करें। से पूजन और आरती करने के बाद कॉंग्रस पार्टी के पुरवध्यक्ष रावल गांधी भारत जोड़ो यात्रा के विश्राम स्थल के लिए रवाना हो गये। जहां से अगले दिन की भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत होनी है। इससे पहले रावल गांधी ने बिजेपी और संगपर निशाना साथते वे कॉंग्रस को तपस्या और बिजेपी को पूजा का संगठन बताया था। उन्होंने पीम मोधी पर सीधा हमला बोलते वे कहा था कि वो जोर जबरदस्ती करके चाहते हैं कि देश भर के लोग उनकी पूजा करें। कि चार दोर से गुजरना ही पड़ेगा पहला दोर अपहाद दूसा उपेक्षा तीसा च्रसकार और चौथा दमन दमन याने मनी पावर मैन पावर गून पावर गन पावर आपको रोको उसको बरबात करो रास्ता सुब विमुक कर दो बारो याने यह तो कोरोना का नया बह अर्थकों मताव जिनका अच्छा लेफटेनेंट हो एंका उसके बावजू जो देश में बातें हो रही हैं उसको देखते हुए मैं कहना चाहूंगा कि चारो दोर से गुजर गए है यह उपहास उपेक्षा तिरसकार और दमन से गुजरते हुए राहुल गान्धी लाल पिश्मीर में श्री नगर में जंडा पहराने जा रहे हैं यहाने कि चार दोर से गुजरने के बाद सम्मान उनके कदम चूमेंगी यह चूम रही है इसमें दोर आए नहीं है GMAT Foundation देश भर में रोजगार मेले से लोगों को नौकरियों के नेटवर्क में आनलाइन से जोडता है रोजगार मेले में हम उन लोगों को जोडते हैं जिनके पास किसी नई खोज अथवा तकनीक का पेटेंट या कॉपी राइट प्राप्त है अधिकतर रिसर्च स्कॉलर्स अपनी खोज का लाभ नहीं उठा पाते हैं हम उनकी खोज के फ्रैंचाइजी मॉडल विक्सित करते हैं और मारकेटिंग में रिसर्च स्कॉलर्स को सहीओ करते हैं इस प्रकार रिसर्च स्कॉलर्स को अपनी खोज की सही कीमत प्राप्त करने में मदद मिलती हैं नौकरियों के नेटवर्क में हम फ्रैंचाइजी मॉडल की ट्रेनिंग से लोगों को उद्यमशील कैरियर शुरू करने के अवसर प्रदान करते हैं दिगरी, डिपलोमा या अन्य किसी कोर्स का सर्टिफिकेट देने वाली संस्था की जिम्मेदारी है कि वहाँ छात्रों को नौकरियां उपलप्त कराएं रोजगार मेले में निमलिखित जॉब्स के लिए लोगों की भरती करते हैं एक, रोजगार मेला मैनेजमेंट टीम दो, इंस्टूमेंट प्रोडक्शन और मार्केटिंग टीम तीन, बी ओ टी सोशल इंजिनेरिंग प्रोजेक्स प्लानिंग और एग्जिकूशन टीम चार, एदुकेशन रिफॉर्म वीडियो मेकिंग टीम पांच, प्रिंटिंग एंड पब्लिशिंग, फ्रैंचाइजी डिस्ट्रिब्यूशन जॉब आदी सभी जॉब में पार्ट टाइम, वर्क फ्रॉम होम भी ऑप्शन हो सकता है अधिक जानकारी के लिए जीमेट फाउंडेशन, एबी आठ, आदर्श नगर, दुर्ग, छतीसकड, केवल जरूरतमन्द व्यक्ती ही संपर्क करे फोन नंबर 975503 होंगी भविश के जल संकटों को दूर करने के लिए जल जीवन मिशन 36 कड मौडल प्रस्तुत है इस क्षेत्र में पब्लिक प्राइवेट पार्टनर्शिप करने की कोई आवशक्ता नहीं है जल संकट को दूर करने के लिए राश्चिय महत्व की परियोजना जैसे जल जीवन मिशन 36 कड मौडल विक्सित किया है इस परियोजना में समुदरी जल को नदी के उदगम स्थल पर पाइप और पंप की सहायता से पहुचाया जाता है मार्प में उचित स्थान पर जल जील का निर्मान होता है कॉंग्रेस कार्य करताओं से अनुरोध है कि वे श्री राहुल जी से प्रस्ताविक 36 कड मौडल को प्रदेश में लागू करवाने की पहल करें जिससे लाखों लोगों को रोजगार मिल सके क्रिप्सित जल जीवन मिशन को सफल बनाने के लिए आवशक है कि निकटम समुद्र तट से पानी को लिफ्ट करके सुखागरस स्थानों में पानी की जील निर्मान करते हुए नदी के उदगम स्थल में भेज दिया जाय चित्र में सीवाटर रिसाइक्लिंग को दिखाया है इश्वर ने हमें आधा जल चक्र दिया है और पाइपलाइन नेटवर्ट से पानी को उठा कर नदी के उदगम स्थल तक पंप की सहायता से पहुचा कर जल चक्र को पूरा किया जा सकता है रास्ते में उप्युक्त उचाई पर विशाल समुदरी जल जील का निर्मान करके संद्रहीत पानी से नमक निकालने के सन्यंत्र लगाए जाएंगे नमक मुक्त पानी को राज्य में बहने वाली नदियों में छोड़ा जाएगा इससे नदी और जमीन के जलस्तर में कभी कमी नहीं होगी यह सोचने का विशय है कि करोडों लोगों को रोजगार देने वाली इस सोशल इंजिनियरिंग परियोजना की ओर 36 गड़ सरकार का ध्यान किसी अधिकारी द्वारा अभी तक क्यों नहीं लाया गया NCVT द्वारा इंजिनियरिंग ड्राइंग एंड कैड ओपरेटर सीनियर लैंड सर्वेराधी विशो में जॉब सर्टिफिकेट की ट्रेनिंग दी जाती है सभी प्रशिक्षन पार्थेक्रमों में प्रयोक्षाला निर्मान पर 25 लाख रुपए के उपकरणों की आवशक्ता होती है ग्रामीन क्षेत्रों में संचालित अधिकान संस्थानों में भारी निधी के कारण 36 कर राज्य में उप्रोक्त पार्थेत्रम उपलब्ध नहीं है छात्रों को प्रशिक्षन लेने के लिए बड़े शहरों में जाना पड़ता है GMAT Foundation दुर्ग में इन पार्थेत्रमों में आवशक प्रयोक्षाला उपकरण की लागत को आधुनिक तक्नीकी से नए उपकरण DLS के निर्मान और सौफ्ट्वेर विक्सित करके बहुत कम कर दिया है अब ये कोर्स ग्रामेन क्षेत्रों के ITI संस्थानों में भी उपलब्ध है GMAT Foundation आयोजित रोजगार मेले से किसी भी दिग्री डिपलोमा पाई छात्रों को सिलेक्ट कर मात्र पाँच दिनों की ट्रेनिंग के बाद कैड ऑपरेटर Senior Land Survey Tutors नियुकती पत्र प्रदान कर अपने संस्थान में नौकरी देता है हमारे पास कई और जॉब देने वाले फ्रेंचाइजी मॉडल तयार हैं जिनके माध्यम से हम लोगों को जोडते हैं और उन्हें स्वरोजगार करते हैं कृपया संपर्क करे धन्यवाद